रामगर थाना अंतरकत अलावडा कस्वे की गोरक्षा चोकी पर तैनात कॉंस्टेबल रामचरन मीना और कॉंस्टेबल संतराम राना का करीब धाई वर्ष सिक के बास स्थानतरन हो गया जिसमें से रामचरन मीना का स्थांतरन ग्रेनी थाना शेतर की चोकी गड़ी सवाई राम और कॉंस्टेबल संतराम राना का स्थांतरन गोविंदगर थाना शेतर की नस्वारी पुलिस चोकी पर जिला पुलिस अधिक्षक ने किया है दोरों कॉंस्टेबलों का स्थांतरन होन अनिक गड़मानने लोगों ने दोनों कोंस्टेबलों को माल्यारपन कर साफा बांध गुलाल लगा कर विदाई दी इस अफसर पर सम्मोधत करते हुए ग्राम पंचाय सरपन जुम्वा खान ने दोनों कॉंस्टेबलो के सेवा काल को संतोश जक्त बताया और कहा कि दोनों कॉंस्टेबलो ने अलावडा चोकी पर अपने धाई वर्ष के सेवा काल में सरहानिय कारिय किये जिनमें से एक है जनवरी महा में 20,000 के इनामी बदमाश टटलू वाज अमन राजपूत को ग्रफतार किया था और करीब डेड़ वर्ष पूर अपनी नीजी रंजिस का बदला लेने के चकर में निर्दोश लोगों को फसाने और संप्रदाइक सोहार्द बिगारने की नियस से एक सरदार के केस काटने की फरजी मामले का साथ दिन में खुलासा क्या था इस मामले में जिला पुलिस अधिक्षक द्वारा कॉंस्टेबल संदराम नाना को समानित भी किया था सभी ने दोनों कोंस्टेबलों के उसल भविशे की कामना के साथ भाव भी नी विदाए दी इस तोरान सरपंज जुम्मा खान उप सरपंज महिंदर शर्मा चोकी इंचार्ज हरी राम कोंस्टेबल इंदराज गुजर भूतपूरु सरपंज कमल चंद चोवा ग्राम पंचा डॉक्तर सुंदर सेनी चंदरबोश राजपू सहित अनेक गणमाने लोग मोजूद रहे